प्रहाल टाइम्स की न्यूज देखने के लिए फेस्बुक पर लाइक करें, यूटूब पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकोन दबाना ना बोलें मैं फिरोज हास्मी आप देखरें प्रहाल टाइम्स आज मैं आपको एक ऐसी खबर बता रहा हूँ जिसने कई मुद्दों पर मोजी सरकार की नाकामिया गिनाई है, सेफ इन इंडिया फाउंडेशन अंदोलन कस्मीर से लेकर कन्या कुमारी तक सुरू कर दिया है, जंग छेर दिया है, उनका नाम रेबिल स्रधानन्द है, पती है, सोसलिस्ट एक्टिविटिस्ट है आगे लेके से लाइब आप दिया के सेव इंडिया का अंतरगाद है क्या करने वाले है, बिजएपी गॉर्मेंटन कर की थी हanden आया, तो मैं 370 का जो असर ये, उस असर देखने क लिए जा रहा है, उनकाल जोलुएर किया है बताना चाहूंगा उसमें काफी सारे यूथ एक्टिविस्ट हैं बाशित वशीर बगरू उनका नंबर में आप लोगों को शियर करूंगा शिनगर के तमाम वॉलेंटियर्स जो हैं जो मेरे साथ इस मंच प्यार रहें देश के लिए पुंच दोड़ा जितने भी जिल की अब तक और उन्होंने जो बताया पिछले पांच अगस को उन्होंने यह क्या तर पांच अगस में राम जन भूमी का किया अध्या का सफर भी में करूंगा लेकिन सुरुवात अगले हफते फ्राइडे से काश्मीर का मैं सुरू कर रहा हूं सेव इंडिया कैंपेन आप स जाती की बात करता है भाई और वेनों सेव इंडिया भारतियों की बात है ताकि हमारे देश के जितने नागरी के वह बटते नहीं हमारे देश में बς ब्रॣजगारी का मुदा दा दो करब नौकरी की आज के डेट में पंदरा करोरो नौक्री यह जा चुकी है इसके ऐसके भी रिक्षावाले जितने भी रिक्षावाले जो आटो द्योग के लोग है जो चार मीने से अपने घर बैठे रहे उनके ओपर कोई बात नहीं करता ओफिशल एप्लिकेशन दे के DCP साब से बकाइदा परमिशन लेका है और कागज मेरे पास आज है मौके पर है यह मैं आपको सम्मान और धरोर है और बीविन ने जबाई जो मेरे साथ आप युवा साथ ही देख रहे हैं यह कोई मेरे पार्टी के समर्थक नहीं क्योंकि मैं कोई पार्टी का परिचे नहीं हूं अफसर यह कोई पार्टी के परिचे नहीं है मैं आपको बताना चाहूंगा कि दूसरी बात एक और है जब आप सेव इंडिया कैंपेंड में जुड़ते हैं तो आप इसके हर जगा की समस्याओं को देखें और लाइव में कमेंट्स को देखें और फिर मुझे सुचित करें पामपोर जहां केसर की खेती होती है जम्मु काश्वीर में हिंदुस्तान में एक ही जग संप़ आनंत नाग हवंति पूरा का जित्र है जम्मु काश्मिर में उनके बारे में आप खादिम साब से संपर्ग कर सकते हैं जो लोग यह कहते कि नेता है यह नहीं जाते इडवाए दिये जलाए तब 15,000 लोग करोना से पीडिते आज 15,000,000 से उपर है तो जवाब यहीं पर है मैं क्यों बोलू कि आप सही अकलते हैं आप कहते हैं आकड़े बताते हैं तो आकड़े ही बताएंगे लेकिन अब वक्त आ गया कि आप सड़क पे आईए आपको हमने सड सद तक भेजा था मैं आपसे वादा करता हूं मानीने प्रदानमित्री मोदी जी अगर आप काम नहीं करते हैं तो आपको दोबारा संगसत से सड़क तक लाया जाएगा यह जंगता के आवाज कोई नीजी आवाज नहीं है अगर आप अच्छा कारिय करेंगे आपके अखिल खान उनके लिए हम प्रयास रहते हैं हमारे संगठन के लोग अलाबाद में उनका केस लड़ रहे हैं मेरी मिसेज वो भी लौ प्रोफेशन से वो उनको केस को असिस्ट भी करने के लिए तयार हैं अखिल गोगोई जो आसाम के एक बहुत बड़े एक्टिविस्ट है किसानों के एक्टिविस्ट आज उनके आप एनेस से लगा देते हैं मैं लौ प्रोफेशन से हूँ तो बीजेपी के किसी अधिकारी का पावर नहीं है कि मुझे जेल में बेज़ दे क्योंकि कानुन का जवाब तो कानुन से देंगे न मानीनी सुप्रीम कोड है जब मानीनी योगी आदितेनाज जी लखनों में बेन फौजया राना जो कि मुनवर राना की बेटे हैं और मेरी साथ ही हैं जब आप उन पे मुकदमा दर्ज करते हैं तो मुझे दुख होता है आप उनके पोस्टर लगाते हैं लोगों के कि इन लोगों को पर पैसे जबकि सुप्रीम क से बढ़े हैं भाई और बैनों आज के आवाज केवल सेव इंडिया के लिए मेरा फेस्बुक पेज रेबल सदानन पति आप गूगल पे केवल रेबल बोलें आपको अपना बेटा अपना भाई आपको गूगल पे नजर आएगा और मैं कोई संगधन नहीं चलाता हूं मैं मैं एक MSM संगधन चलाता हूं कोई राजनितिक दल का आदमी नहीं हूं मैं अगर कॉंगरिस का निता काम करेगा तो उसकी बातारीफ होगी नहीं करेगा तो उसकी भी पोल खोली जाएगी चाए बीजेपी का हो चाए आम आदमी पार्टी का हो हमारा एक छोटा सा आर्टिक काल फाइल किये मैंने 1300 अर्टिकल जिसमें मौझूदा जितने विदायक और सांगसद हैं जिनको सरकार से फंड मिलता है वो अपने छेतर में कितना काम कर चुके और कितना काम नहीं किया और वो पेमेंट की क्या स्थिती है उसको हर महीने मैं आप लोगों में पब्लिक करू लड़ने के कई तरीकें लेकिन मैं कनुरोद करूँगा आज 9 करोड से जादा लोग मेरे संगटन को जोड़ चुके जो आप इंटरनेट में देख सकते हैं केवल 3 महीने में और 5 सेप्टेंबर से अमरीका के 2 और आस्ट्रेलिया के 3 जगाओं पे मेरा कैम्पेंड शुरू ह हो रहा है मैं को पॉल्टिकल आदमी तो हूं नहीं मद्यमवर परिवार्शियों वैगनार में चलता हूं आपके एक साथी ने बोला यह सी में बैठता है तो मुझे एक बात बता दें क्या इसी की किमत इतनी बढ़ी है का मैं एक एसी अफ़र्ट नहीं कर सकते वह पड़े पर ठीक है दें चोटि मुटी काड़ी किस्तों में तो लही सकते है आप लोग रेंज रोवर मेंग चलते हैं फर्क यह मैं सड़क पर चलता हूं बीच में लोगों में रता हूं चितने भी भाई है मैं इनको किसी को मिन जानता लेकिन sacred भाष्व मेरे जैन गलत तोनिये जी एक बात और है, दूसरी एक बात और है, मैं इस मुल्क को हिंदुस्तान के नाम से नहीं जानता, मैं इस मुल्क को भारत के नाम से जानता हूँ, यही नाम है ना मारे मुल्क का, आज आप मुल्क का नाम बदलने में लगें, आप इलाबाद को प्रयाग राज कर देते हैं, पाश्मिर के जितने नेताओं को आपने PSA के अंदरगत बंद कर रखा है उमर अब्दुल्ला हमारे युवा साती हैं आप उनको नजर बंद करते हैं आखिर एक साल से ज्यादा क्यों बंद कर रहे हैं क्या वो आतंगवादी हैं उनका जुर्म क्या है आज अखिल को गई वो हिंदू हैं आप उनको बंद कर देते हैं वो किसानों के आवाज उटाते हैं हर मंज से भागना पड़ेगा लेकिन मैं एक बात अनुरोध करूंगा मेरे जितने भी साथी हैं जो लोग मुझे सुनते हैं मेरी हाथ जोड़के बिंती है आप मोदी जी के परिवार में वेक्त और केंदर में भी आपकी सरकार है सबसे जादा क्राइम का रेकॉर्ड जो है वोत्तर पदेश में पत्रकार की हत्या होती है बलतकार की घटना होती है यह जो जगह है यह बहुत ही पवित्र जगह है जामा मस्जिद बेहत पवित्र जगह हमारे हाँ हर मंदिर हर मस्जिद ज तुम कौन हो गोली मारने वाले क्या तुम कोई सरकारी तंतर हो क्या तुम लाओ विदान हो तुम क्या हो वह गौवर्मेंट कॉंसिल हो और हमेशा जी हमेशा से में एक बात पुस्ता आया हूं आप लोगों ने बोला था अच्छे दिन आएंगे भईया किसी को 15 लाग नहीं भूल जाइए नहीं चाहिए आपका बेटे ने तो कभी क्रिकेट का बैट नहीं पकड़ा आप गिरिया मंतरी आपका बेटा बीसी से का सेकरेटरी बंद है और फिर आप बोलतें कि स्वच भारत बनाएंगे मानीनिय प्रधान मंतरी जी आपने परिवारबाद के उपर इतन नहीं इस देश में हिंदू के दिल में मुसल्मान बसता है और मुसल्मान के दिल में हिंदू उसका चाजा उधारन एक ब्रामन आज जामा मस्जीश से अपनी शुरुवात कर रहा है मैंने पहले भी आप से बोला था मेरी जो पहली 15 अगस की डिक्लेरेशन थी लखनों में थी और मुनवर राणा के साथ मिल के थी अब मुनवर राणा जैसे जो 200 के सबसे बड़े शायर हैं आपके पार्टी के लोग उन्हें भी कद्दार कह दे वाच्च आरेशेस का आप परेंद पहले तो ही हम देशमक थे हमिद गुल ने कुरबानी ने शायर हने तेबल पर आके जिन्हों ने देश के बर गुलामी के दोरार कुरबानी देदी हो बी-जे-पी के दो नेताओं का नाम तो बताईए लेकिन मैं आपको गिनाता हूँ आपने ट्रेन बेचा आपने प्लेन बेचा आपने होाई जाज बेची आपने बी-सनल बेचा आपने बी-च-ईल बेचा आपने मंदिर बेचना शुरू कर दिया आपने लाल किले तक को लीज करना शुरू कर दिया जिस लाल किले के उपर आप सवाल उठाते हैं मेरे पीछे यह देखे बाई और बेनो लाल किला आप देखें अफसर जी जिस लाल किले के लिए आपके पार्टी इतनी बड़ी-बड़ी बाते करते हैं 15 अगस्तर 26 जन्वरी को आप उसी लाल के लिए से तिरंगा फेराते हैं एक काम कीजे अगर लाल के लिए से शिकायत है दो नए बिल्डिंग बना लीजे भाई तिरंगा तो जहां है तिरंगा है क्यों भाई यह गलत तो नहीं है देश तो हमारा एक ही है न या हमें कोई यह भी बताएगा कि देश कैसा होता है आप से पहले भी लोग देश भक्त रहें आप एक काम करें मैं काश्मीर में अगले फ्राइडे यह जो सुक्रवार आ रहा है मैं काश्मीर के यात्रा सुरू कर रहा हूँ आप जेल के दर्वाजे खोलें आपने चन इतने दिनों में जो मुझे भी बठाया थाने में आपने बहन एमन रिजवी जो परसो मेरे साथ थी शाहिन बाग में प्रोटेस्ट करती थी उनके पैर के नाखून तक उखाड़े गए बहन जी भी हमारे साथ हैं विचार धारा सबकी एक ही कि देश को बचाये जाए तो मैं एक बात आपको बोलूँगा आप जेल के दरवाजे खोलना सुरू करें खुली करें आपके जेल में जगा कम पड़ जाएगी जेल में घुसने वालों की तादाद लाखोनी करोणों में होगी पर एक गैरेंटी है आप उनको खाना नहीं खिला पाओगे जिससरा आप करोणा में खाना नहीं खिला पाए हमने बोला गुर्दवारे मस्जिदर मंदीर के दरवाजे खोल दो और चर्च के अगर ये संगठन आप लोगों को खाना ना पहुचा दे अस्पताल में तो हमारा नाम बदल लीजेगा आपने ये करने नहीं दिया लेकिन आपने जिन लोगों को करोणा में रखा कॉरिंटाइन में आप उन्हें पानी तक नहीं पहुचा पाए एक आज वीडियो नहीं है लाखों के तराज पे वीडियो भाईयो गलत तो नहीं बोल रहें देखिए देश के जितने भी लोग है ना बहुत रस्त हैं जब से आप आएं आपकी सारे सिदांद फेल होगे नोट बंदी आपने बोला काला धन आएगा वो आएगा अरे भीया आपने हमारा सारा धनी ले लिया हमारे ओरतों के जो छोटे मुटे धन होते देना कि ब्याज शादी एमर्जिंसी के लिए बचा हुआ रहेगा आपने वो तक GST में ले लिया उसके बाद आपने कमाल कर द कभी 2020 कभी टेस्ट इंडिया भाईया डिसाइड तो कर लिजे कि ग्रियमंत्री जी और आप दोनों में से सच कौन बोलता है आपने बोला आत्मनी रिवर्वनों यकीन मानिये दोईस्ट की जनता का आत्मा ही आपने ले लिया और पहले भी मोधी जी आपने एक दिन बोला थ आता स्टेशन पर अब लोग यह कहते हैं कि स्टेशन को चाय वाला बेच रहा है भाई एक पर तो ताली हो जानी जीरे भाई यह ताली इसलिए देखे हमारे देश के लोग कितने बहतर हैं कि जब हम किसी के विरोध में भी बोलते हैं तो भी वह अफशब्द नहीं बोलते लेकिन आपने लखनों मुरादाबाद शाहिन वाग में जितने भी लोग हैं ठोक के मुकर्द में लगाएं आप जामिया के अंदर खुस गए आपने चात्रों में लठ बजाया आपका दिल नहीं पसीज़ा जिन लोगों ने जामिया के चात्रों को मारा क्या उनके बच्च से बार मत निकलो करोना है करोना है एक मास्क ना पहने तो औरतों के सामने उनके हस्बेंट्स की पिटाई करी किसी को तो फ्रैक्चर भी आया कई वीडियोस हैं लेकिन मानिये प्रदान मंत्री जी आपकी एर आपकी टीम राज्यस्तान और मत्रदेस का नेताओं का अधला बदली करोना काल में करते रहे तब यह सोशल डिस्टेंजिंग कहां चला गया था यह करोना बड़ा सेकुलियर है जहां बीजेपी की बात आती है करोना किनारे हो जाती है अमिश्या जी करोना पोजिटिव होते दो दिन मार येस अमिश्या साहो के शाह करोना का अरा दिया और भाई और बेनों एक बात और बोलूँगा कभी भी किसी फिल्म इंडस्टी की जो सेलेब्रिटी देना इन पे जादा ट्रस्ट मत कीजेगा मत कीजेगा जैसे का मिता बच अच्छे दिखा दी जिनको एक बार ये बोलते हैं न कि अस्पताल अच्छे हैं बोलते हैं की नहीं बोलते हैं तो फिर अमिता बच्चन सरकारी अस्पताल में हिलाज क्यों नहीं करवाते नानावती अस्पताल में क्यों जाते हैं मैं बताता हूं क्यों जाते हैं क्योंकि नानावती अस्पताल का जो गुरूप है उसका नाम है रेडियंट गुरूप और हमिताब बच्चन जी उसी रेडियंट गुरूप के बोर्ड अफ डारेक्टर्स में तो एड़िटिस्मेंट है डॉक्टर्स बहुत अच्छे हमारे को बहुत अच्छा हिलाज दे रहे हैं दो कोई भी मौधी जी को गाली ना दें कोई भी किसी के परिवार को क्योंकि माता बहने सबकी एक हैं और दूसरी एक बात में बोलूँगा जामा मस्जिद में खड़े होके बोल रहा हूं और फक्र के साथ बोल रहा हूं कौन सा गौवर्मेंट जो मिल गया लेकिन एक तड़ी कोई खामी नजर आती है आप अपने कमेंट्स लिएक हम सुधार करेंगे सुधार करेंगे अगर आपको हमें कहीं लगता है कि इस चीज को बोलें तो भाई के लिए अच्छा है सजेशन दीजे फोन कॉल लगबग 8-9 लाक आते हो फोन अभी अन्रीचेबल है सबका फोन नह अपने कमरे में घुज गई है निर्मला जी ने बोला था मध्यमवर्ग परिवार की कमाई 6-18 लाक है एक जज की तंख्वा 1.5 लाक यहने की साल के 18 लाक है तो क्या एक जज़ मध्यमवर्ग परिवार से होता है जबक्या आप ही की कोड बोलती को कीरीमी लेर में आते आता हूं ज़ि नहीं जय और मोधी जी को भी बेज दीजे ग्ल्ट तो नहीं बए जोड़ा घ्ल्स बोले इंगा कि इनको ना लोग आज बोल नी रहे हो लोगों को ढ़र दिखा झाले के का और तो जिल जाओ तो चलो भाई जेल ही चलते हैं अरे जेल ही हैं भाई मौत है तो मौत है भाई एक बार तो मर नहीं है तो क्यों ना ढंग से मरें और इनके आ तो मरेंगे बहतर इन से लड़के मरें क्या हर्जे और जो लोग ये कहते हैं कि हिंदु मुसल्मान अलग है मैं आज आपको फक्र जे बोलता हूँ एक बात हद侑 और मेरे फॉलिवर में 70% मेरे मुसलिम भाई हैं कि वह भी इनको चुल लगती है अरे भाई अगर कोई फॉलो कर रहा है कुछ बात सुनके ऑज फॉलो कर रहोगा है सुन कहीं आज आज आप अत्याचार कर रहे आप मेरे उपर तो लाएं नहीं, तो जिसके उपर लाएं उसके सवालका जबाब तो मुझे बहुत कर दो चाहरा जो और विस भीब 2-5 आ無ईजा यह इंयो है और कॉन को बनाइं रखी क division ऊजल अदो यह दोनों का नाम लूगा बाई दोनों यह हर कौम में दिक्कत है अदो हम एक अच्छी बात है क्यों नहीं आम कुरेशि के कवाब खाने आते flies dar बीस साल से एक कुरेशी जी का कवाब खाने आते हैं, यहीं पर करीम्स में खाना खाने आते हैं, यहीं चान्नी चौक का साड़ी खरीते हैं, और आपको एक बात और बता दें, मेरे भाई, मेरे भाई, एक बात और बता दें, एक बीजेपी के नेता जो बोलते हैं, इनकलाब, एक बार आवाज है इनकलाब बोलते हैं न वो इनकलाब का नारा किस ने दिया था हसरत मुहानी साब ने और वो कौन से समुधाय से आते हैं यह मुझे आपको बताने के आवश्यक्ता नहीं है नारा लगाते हो इनकलाब का हसरत मुहानी जियो को उन्नाव गए और बाते कर तो CA NRC की सभी मुद्दों में बात होगी सभी विशे में चर्चा होगी मेरे साथ मेरी लीगल टीम है आपके पड़ेली के स्मृत्य ना निकले तो मैं अकेले ही काफी हूँ पोस्ट ग्राइजवेट हूँ गोल्ड मेडलिस्ट हूँ पहली बता दूँ जब आप एक बारवी पास को सिख्षा मंतरी बनाते हो तो क्या एक पीजडी वाला उससे कवर करेगा एक पीजडी वाला कवर करेगा आपको यह बास समझना होगा अफसर आपको यह बास समझना हो का यह देश अब जुम्लों में नहीं चलेगा मैंने अपने पहले बाष्ण में एक बात बोला था अगर इजादद ओ तो कह दें एजादद है फुलके देखो देखो कौन आया घुजरात का शेर आया चापन इंच का सीना देखा देखा शेर की चाल कमाल करते हो मियां आज हम वह भौक रहे। नेपाल से बवर आज नेपाल कहता है कि भगवान राम नेपाली थे बबराबर अहुत्हिंद नेपाल में था तो बाय साब आप इतियास को तो बदली देए अब तो भीगौल बदल रहा है अब तो मेरे बात शुना लिजें प्रक्राइब मोदी जी नमस्कार मेरे पत्रकार साथी यह सारे चैनल वाले आपका अभिवादन आप सब का अभिवादन सेंड मतलग है यह लाउड नहीं है केवल कैमरा स्टैंड मना यहां पर आप सबका अभिवादन पांच मिनट आउट चलने दीजेए पर दिखा आप कौन से चैनल से बोली एक बार मैंटम पीछे आप गयंदर जी वाइस न्यूज नेटवर्क आए देखिए मैंने किसी मीडिया को सुचित नहीं किया था लोग अपने आप आरे भाई बराबर आपको बोला देके मैं आ रहा हूं आज यहीं इंशालला मुलाका दुई न अभी ने इस बात की तबियस से इनको प्राब्लम होती है कि लोग आपस में मिल क्यों रहे हैं करोना में हमें सोशल डिस्टेंजिंग का पार्ट पड़ा दिया गया अज सचिन पाइलट बेचारे जूजते रहे राजस्तान की सरकार बदलने में रहे बीजेपी के नेता पै भारत के नाम से जाना जाना चाहिए पहली बात भारत के नाम से देश को जाती के नाम से मत बनवाईए धर्म के नाम से मत बनाईए जब मुहम्मद खैफ क्रिकेट खेलते दे और हमने नेटवेस ट्रोफी जीता था तो आपने तालियां बजाई जब मुहम्मद लगता है तो सब को डर नगलें लगता है हना कि आमिर जी की गल्ती दी आमिर खान ने कोई भी आदमी कभी भी पूरे शब्दों का प्रयोग ना करें मैं अनुरोद करता हूँ कोई भी मोधी जी कोई भी बीजेपी के कोई नेता के परिवार के बारे में अप शब्द ना कहें क्यों यह हमारी तैजीब नहीं है क्या नहीं है यह हमारे संसकार नहीं है क्या नहीं ह हमें लगता है संसकार से सिख्षा से पहले हमें संसकार जरूरी है इस देश का एक ही संसकार रहा है वह विविदिता में एकता आपने ओलाइन सुनी होगी मजभ नहीं सिखा था आपस में बैर रखना इस देश में लाखों लोगों ने अपना पसीना खून दिया है लाखों ल करेंगे बियार का चुनाव आपके सामने मैं बियार के चुनाव में निसुल कैम्पेन कर रहा हूँ उन तमाम लोगों के लिए जिनका मुकदमा नहीं है मैंने बोला है जिस भी लोगों का नेता का मुकदमा ना हो क्रिमिनल रेकॉर्ड ना हो आधी रात बुलाई हम कैम्पेंड करेंगे आपके लिए